प्रत्येक दिन आसपास बहुत सारे भटकाव होंगे, यह हासिल करना है, उस तरफ जाना है, यहाँ बहुत कुछ बनाना है, समाज में नाम करना है, इस देश दुनिया के साथ में अपना परचम लहराने की तरफ जाना है, बहुत कुछ हासिल करना है। उस व्यक्ति को देखते हैं तो वैसी गाड़ी की आकांक्षा कई बार मन में आती है, उस फोर बी एच के फ्लैट को देखते हैं तो वो आकांक्षा भी कई बार मन के भीतर जन्म लेने वाली होती है। भौतिक बाध्यता के साथ में लगातार वस्तुएं आती चली जाती है और व्यक्ति अपने लिए आकर्षण प्राप्त करता चला जाता है। आज आपके पास में जो मोबाइल का मॉडल है, दो साल बाद कोई और मॉडल फैसिनेट करने वाला होगा मोबाइल का। और इस यात्रा के साथ में हम लगातार उस अवस्था के गुलाम बनते चले जाएंगे जो सिर्फ भौतिकता के आवरण के साथ में होती है। परंतु इस भौतिकता की स्पष्टता के कुहासे को हटाकर, पुनः निवेदन करूंगा कि भौतिकता की स्पष्टता के कुहासे को हटाकर जब व्यक्ति अपनी यात्रा को देखता है तो वो अंतरतम के साथ में बहुत गहरा परिचय करके अपनी यात्रा को पहचानने का प्रयत्न कर पाता है कि ईश्वरीय प्रदत्त आधार के साथ में उसकी मूलभूत प्रकृति है क्या, उसके जीवन की यात्रा है क्या, वो कहाँ से चला था, कहाँ पहुंचने की तैयारी में है, कहाँ पहुंचेगा। उस सवाल की विज्ञता अनभिज्ञता के साथ में चलता हुआ वो व्यक्ति विशेष जब भीतर के अंतरतम के ओर एवं छोर को उजागर करता हुआ बारंबार ये पूछता है कि अंततोगत्वा उसकी यात्रा जा कहाँ रही है, अंततोगत्वा वो इन वस्तुओं के हासिल करने की अवस्थाओं के साथ में पहुंच कहाँ रहा है। देखिए मैंने ये हासिल कर दिया है, आप देखिए इस तरह की लग्जरी के साथ में हूं, आप देखिए इस तरह की गाड़ी के साथ में हूं, आप देखिए वहां वहां घूम कर आया हूं। नहीं देख पाते हो तो सोशल मीडिया के ऊपर मेरी प्रोफाइल जाकर देख लीजिए, मालूम चल जाएगा कि कहां कहां घूम कर आया हूं। इस आवरण में व्यक्ति बारंबार चलता है, परंतु एक बार जब इन सारी अवस्थाओं को हटाकर, इस मैं को हटाकर स्वयं को देखता है तो भीतर का परिचय निकल कर आता है। किसी व्यक्ति का परिचय भक्ति भाव के साथ में लीन अवस्थाओं में है, किसी व्यक्ति का परिचय आध्यात्म के चरमोत्कर्ष के साथ में है, कोई व्यक्ति योगाभ्यास के माध्यम से अपनी जीवन यात्रा को सुदृढ़ करने का प्रयत्न कर रहा है, किसी की लाइब्रेरी पूरे तरीके से किताबों के साथ में है और उसके साथ में वो समय बिताना चाहता है। उसका अंतरतम कहता है कि इस तरफ यात्रा की शुरुआत करो, परंतु कई बार उलझा हुआ व्यक्ति विशेष उस और पहुंच नहीं पाता और उस मटेरियलिस्टिक अप्रोच के साथ में बारंबार स्वयं को कहता है कि देखो ये तो हासिल कर लिया, ये गौण है, कुछ और हासिल करने की तरफ जाओ। और इसी के साथ में व्यक्ति छदम भुलावे लगातार खुद को देता चला जाता है और उसी के साथ में राजी होता चला जाता है। वो सुख, वो संतुष्टि, वो अभिलाषा जो तथाकथित है कुछ क्षणों की है, परंतु जैसे ही वो आवरण हटाकर देखा जाए ये यात्रा बहुत अलग है।
व्यक्ति चाहता क्या है वो स्वयं भी जानता है। वो निस्वार्थ भाव के साथ में चलना चाहता है, वो सुकून के साथ में चलना चाहता है, वो आनंद के साथ में चलना चाहता है, वो रुचिकर माहौल के साथ में चलना चाहता है, वो आसपास अपने साथ बचपन को खेलते हुए देखना चाहता है, वो अपने भीतर के भावों को संप्रेषित करता हुआ एक अलग यात्रा को देखना चाहता है, वो भौतिकता के साथ में जुड़कर भी खुद को निर्लिप्त रखना चाहता है। ये है मानवीय जीवन की परिभाषा और ये है मानवीय जीवन की उत्कट आकांक्षा जिसके साथ में जुड़कर ये यात्रा नव प्रेरणा प्राप्त कर सकती है। परंतु उलझे हुए हम कुछ और हासिल करके खुद को सुलझाने का प्रयत्न करते हैं। ये कहाँ तक ठीक है? ये परिभाषा कौन सी है? व्यक्ति एक बार स्वयं को समझाने का प्रयत्न करे। जब हम नवग्रही व्यवस्था की बात करते हैं, बारह भावों की बात करते हैं, सत्ताईस नक्षत्र की बात करते हैं, नवमांश की बात करते हैं, दशमांश की बात करते हैं, चलित की बात करते हैं, अंशगत व्यवस्थाओं की बात करते हैं, आपके जन्म के समय में कौन सी ग्रही व्यवस्था ने कौन से नक्षत्र का आधार ले रखा था, षटबल क्या है, अष्टक वर्ग क्या है, महादशा क्या, प्रत्यंतर क्या, अंतरदशा के क्रम क्या, सूक्ष्मतम स्थिति क्या, वार त्योहार के साथ में जुड़ी हुई भक्ति भाव की स्थितियां क्या, इन सब के साथ में जब व्यक्ति मूल खोजने की तरफ जाता है तो यही मालूम चलता है कि कहीं ना कहीं उस भाव के साथ में जो भक्ति का स्वरूप है उसके साथ में खुद को लीन किया जाए। प्रश्न है तो वहां कर्म की यात्रा है, प्रश्न से उत्तर की स्थितियां स्वयं के साथ है तो वहां ज्ञान की यात्रा है, और जहां ये सब कुछ हट जाए तो वहां सिर्फ और सिर्फ यात्रा भक्ति भाव की है। कोई तर्क नहीं। कहां बचपन में तर्क खोजेंगे, कहां मां की भक्ति के साथ में और कहां मां के वात्सल्य के साथ में व्यक्ति तर्क खोजने वाला होगा। जब भक्त बनकर व्यक्ति अपनी मां को देखता है तो वो पूर्णतया ईश आराधना के स्वरूप के साथ में होता है। चैतन्य और निरंतर तौर के ऊपर जो उसके भीतर की अवचेतन की अवस्था है उसके साथ में मां का वो स्वरूप निरंतर तौर पर उस ईश भक्ति के आधार के साथ में होता है। यही यात्रा है, यही भाव है और यही जागृति है जिसके साथ में आज वर्तमान में चला जा सकता है। ज्योतिषीय आधार भी बारंबार यही कहता है कि भौतिकता के स्वरूप को कहीं न कहीं परिपूरित करते हुए अपनी यात्रा को आध्यात्म के चरमोत्कर्ष की तरफ लेकर चलो, बाकी सब कुछ बुलावे हैं। विंशोत्तरी का क्रम भी एक सौ बीस वर्षों का है, उससे ज्यादा तो इस यात्रा के साथ में गणनाएं भी नहीं की गई है, परंतु व्यक्ति फिर भी इस असंख्य वर्षों के साथ में चलते हुए संसार में न जाने क्या क्या खोज कर चलने का प्रयत्न करता है और स्वयं को उलझाता चला जाता है। भले ही हम हैं, चाहे आसपास के लोग हैं, सुन रहे आप लोगों में से भी कुछ लोग महानुभाव होंगे जो इसी अवस्था के साथ में खुद को प्राप्त करते हैं और इसी अवस्था के साथ में खुद को जूझता हुआ देखते हैं। परंतु एक बार इस भौतिकता के स्पष्टता भरे कुहासे को हटाकर भ्रम को देखना जरूरी है। इन सारी ही चर्चाओं के बाद और साथ हम आपके समक्ष यहाँ सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा वृश्चिक राशि स्थान में ज्येष्ठा नक्षत्र परिधियाँ शनिवार रहेगा, तो वहीं वैशाख मास कृष्ण पक्ष चलायमान है और हम dainik rashifal की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। व्यापारिक जीवन में बड़े निर्णय की अवस्थाओं से स्वयं को दूर रखने का पूरा पूरा प्रयत्न करते चले जाइएगा। कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग बेस को बहुत गहराई से उजागर करके चलना आपके लिए अतीव आवश्यक क्रम है। इस समय अंतराल में विदेश संबंधी कार्यों में वृद्धि है। इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर आपके साथ में गतिमान होती चली जा रही है। भूमि संबंधित किसी भी कामकाज के साथ में स्वयं की यात्रा को आप जोड़ना चाहते हैं तो आज थोड़ा सा रुक कर चलिएगा। रिसर्च संबंधी कामकाज में इंटेंसिटी आपकी और ज़्यादा बढ़ने की अप्रोच जब आ रही हो तो आप अपने लिए कहीं ना कहीं डेटा साइंसेज और एनालिटिक्स संबंधी कामकाज में अपनी यात्रा को देखने का प्रयत्न करते चले जाएं। वहीं प्रबंधन संबंधी कामकाज में पूर्ण बेहतरी आपके समक्ष रहने वाली रहेगी। वृषभ राशि, व्यापारिक जीवन में उतार चढ़ाव से दूर हटकर सप्तम भावस्थ चंद्रमा की वजह से आप अपने भीतर के आत्मविश्वास को निरंतर महसूस करने वाले होंगे। मानसिक सुख के साथ में वृद्धि है। जो किया, जो जाना, जो समझा, जो आगे करने की तरफ जा रहे हैं, उन सारी अवस्थाओं के साथ में जो सामंजस्य होना चाहिए वो धीरे धीरे आपके साथ में प्रस्फुटित होता चला जा रहा है। ये यात्रा एक अलग अतीव आनंद के क्रम को स्थापित करती चली जा रही है। यहाँ इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर है, तो वहीं जो भी महानुभाव लंबे समय से कार्यों के अटकाव को देख रहे थे उनके लिए भी पुनश्चय सुधार के संकेत रहेंगे। कला संबंधी क्षेत्र विशेष में जिस योग्यतम क्रम को आप अपने साथ में स्थापित करके चलना चाहते हैं उसका एक एक ओर एवं छोर आपके साथ में यहाँ गतिमान होता चला जा रहा है। निर्णायक मौकों पर आत्मविश्वास की धुरी को अपने साथ में लेकर चलने का एक किंचित प्रयत्न आप करते चले जाइएगा। माता पिता के साथ में संवाद कौशल की स्थितियों को बनाकर रखने का प्रयत्न करना आपके लिए ज़रूरी है। वहीं मिथुन राशि, स्वास्थ्य के प्रति सजग रहकर चलने का प्रयत्न करें। नए कार्यों की शुरुआत में अभी भी थोड़ा सा संभल कर चलने की ज़रूरत है। जो महानुभाव किसी यात्रा की ओर जाना चाहते हैं आज उस अवस्था को टाल कर चलते हैं तो ज़्यादा अच्छा। सिचुएशनल बेसिस के ऊपर अवेयर रहकर आप अपनी जर्नी को प्रॉस्पेरिटी देने की कोशिश करते चले जाइएगा। और वहीं शत्रु पक्ष हावी होने का प्रयत्न कर सकता है, परंतु आप अपनी मानसिक दृढ़ता को अपने साथ में बनाकर रखने का प्रयत्न ज़रूर करें। जो भी महानुभाव लंबे समय से किसी कार्य में अटकाव देख रहे थे उनके लिए भी यात्रा नवीनतम सिरों को स्थापित करते हुए आगे बढ़ती चली जा रही है। अपनी क्षमताओं के साथ में जुड़कर चलने का प्रयत्न ज़रूर कीजिएगा। और वहीं ये समय अंतराल आपके साथ में आध्यात्मिक ओर एवं छोर को लगातार स्थापित करने वाली रहेगी। स्पष्टता इस बात की है आज कि कहीं न कहीं स्वास्थ्य संबंधी घेरों की वजह से कामकाज भी डिस्टर्बेंसेस में आ सकता है। कर्क राशि, पंचम भावस्थ चंद्रमा, सर्वांगीण लाभ में वृद्धि, आध्यात्मिक पक्ष में एक अलग तीव्रगामिता आपको मिलती हुई, जो नए साधन संसाधन आप स्वयं के लिए विकसित करने की उद्बोधक स्थितियों को देखना चाहते हैं वो पूरी ही यात्रा वो क्रमबद्ध सिरा आपके समक्ष स्थापित रहने वाला होगा। इंट्यूशंस के साथ में कंटिन्यूअस पॉजिटिविटी आपके लिए बनी हुई है, तो वहीं पर जो कोई भी रुचिकर अवस्थाओं के साथ में आप अपनी यात्रा को जोड़कर आगे बढ़ना चाहते हैं, वहाँ पर भी आप अपने साथ में बेहतर संप्रेषित करने वाले क्रम लेकर चलते चले जाइएगा। चंद्रमा प्रधान राशि के महानुभावों के लिए आज के दिवस में कहीं न कहीं सुकून की अवस्थाओं को निरंतर खोज कर आगे बढ़ने की पूरी पूरी ज़रूरत रहने वाली होगी। ये मूल भाव अपने साथ में आप स्थापित करके ज़रूर चलें। चंद्रमा प्रधान राशि के महानुभाव छोटी छोटी बातों के साथ अटकाव एवं भटकाव की स्थितियों से मुक्त रहकर चलते हैं तो ज़्यादा बेहतरी आपके साथ में बनी रहने वाली रहेगी। स्पष्टता इस बात की रखें कि जो भी कार्य आप अपने हाथ में ले रहे हैं उसके अंतिम सिरे के निभाव तक स्वयं को वहीं बनाकर रखने का प्रयास कीजिएगा। सिंह राशि, बेसलेस फियर की अप्रोच से दूर हटकर चलें। इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर आपके साथ में बनी हुई है। मानसिक स्तर पर जो दुविधाएं लंबे समय से आप देख रहे थे अब वो हटने की तैयारियों के साथ रहेगी। सिंह राशि के महानुभावों को हृदय संबंधी रोगों से सावधानी बरतने का प्रयत्न करना चाहिए। वहीं पर कमीशन संबंधी कामकाज में अटमोस्ट बेटरमेंट आप खुद के लिए देखते चले जाएंगे। जो यहाँ पर कोई भी कार्य अपने साथ में जुड़ चुका है आप उसको नए भावावेग के साथ में आगे बढ़ाने का प्रयत्न कीजिएगा। सिंह राशि के महानुभावों के लिए आज के दिवस में सूर्य उपासना के साथ दिवस की शुरुआत करना अत्यधिक बेहतर। वैशाख मास में जो भी तरल पदार्थों के दान के साथ में अवस्थाएं होती है वहाँ से भी अपनी यात्रा को और अधिक तीव्रकामिता देते चले जाना, ये आज का एक महत्वपूर्ण क्रमबद्ध सिरा रहेगा जिसके साथ आप जुड़ने का प्रयत्न करें। कन्या राशि, धनागमन के साथ में वृद्धि है, भाग्य का सहयोग बना हुआ है, सर्वांगीण लाभ की स्थितियां भी नवचेतना आपको प्रदत्त करती चली जा रही है। सिचुएशनल बेसिस पर अवेयर रहकर चलने की आप कोशिश करें तो वहीं जो महानुभाव लंबे समय से किसी कामकाज में अटकाव देख रहे थे उनके लिए भी यात्रा पुनश्चः नए मार्ग गतिमान करती चली जाती है। इस यात्रा पक्ष में जो ठहराव लंबे समय से बने हुए थे और कुछ हद तक भटकाव भी बने हुए थे, उससे मुक्त होकर आप निरंतर तौर पर स्वयं को नए से नए क्रम देते चले जाएंगे। बुध प्रधान राशि के महानुभाव अटकाव एवं भटकाव की यात्रा से दूर रहकर खुद को आगे बढ़ाने का प्रयत्न करते हैं तो ज़्यादा बेहतर अवस्था समक्ष रहने वाली रहेगी। कन्या राशि के महानुभावों के लिए आज के दिवस विशेष में कहीं न कहीं भाइयों एवं मित्रों के साथ में भी जो रिएक्शंस की अप्रोच होती है वो निकल कर आ सकती है। संभलने का प्रयत्न करना अतीव आवश्यक रहने वाला होगा। तुला राशि, धनागमन में वृद्धि है, पारिवारिक जनों के साथ में संवाद कौशल बनाकर रखने का प्रयत्न कीजिएगा। तो वहीं रिसर्च संबंधी कामकाज के साथ में पॉजिटिविटी, इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर आपके साथ में गतिमान होती हुई जो महानुभाव लंबे समय से किसी कार्य में अटकाव देख रहे थे पुनश्चः ऊर्जा की गतिशीलता आपके साथ में बनने वाली होगी।
इस समय अंतराल के साथ में चलते हुए आप छोटी छोटी बातों में खुद को नेगेटिव साइड के साथ लेकर चलने से बचते चले जाइएगा, ये निवेदन आपसे करना चाहेंगे। शुक्र प्रधान राशि के महानुभावों के लिए आज के दिवस में एनालिटिक ड्रिवन अप्रोच के साथ में भी अटमोस्ट पॉजिटिविटी के मेजर्स रहने वाले रहेंगे, इसमें कोई भी दुराई की प्रवृत्ति मौजूद नहीं। तुला राशि के महानुभावों के लिए आज का दिवस विशेष कहीं न कहीं थकावट के सिरों को हटाकर जीवन की नव ऊष्मा को जोड़ने का यत्न प्रयत्न करता चला जाएगा। इसमें कोई भी और दुराव के संकेत मौजूद नहीं है। इस बात को आप स्मृतियों में रख कर निरंतर तौर पर गतिमान होते चले जाएं। इसी समय विशेष के साथ में आपके लिए यहाँ आकस्मिक धन लाभ की योजनाबद्ध क्रम भी सामने। वृश्चिक राशि आत्मविश्वास में वृद्धि है। गृहस्थ पक्ष के साथ में संवाद कौशल स्थापित करते हुए चलिएगा। इच्छा शक्ति प्रभावित तौर पर बनी हुई है। मानसिक सुख के साथ में वृद्धि के क्रम, तो वहीं पर आप आज के दिवस विशेष में गृहस्थ पक्ष के साथ में भी जुड़ाव के क्रमबद्ध सिरों को पुनः अपने साथ देखने वाले होंगे। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज के साथ में जो आपने पूरे ही सप्ताह के गणित को देखा, आज अवकाश के दिवस विशेष में आगे की ओर क्या गतिशीलता देख रहे हैं, ये वैचारिक स्तर पर पूरे ही प्रतिमान आप अपने साथ स्थापित करके रखिएगा। जो महानुभाव लंबे समय से अटकाव एवं भटकाव के सिरे स्वयं के लिए देख रहे थे, उनके लिए भी अब धीरे धीरे सुधार के पुनश्चय संकेत स्पष्ट तौर पर सामने आने वाले रहेंगे। रक्त संबंधी विकारों से सावधानी रखकर आज के दिवस को आगे बढ़ाना आपके लिए ज़रूरी है, ये स्पष्टता रखें। धनुराशि, सिचुएशनल बेसिस पर खुद को अवेयर करके चलने की सोचिएगा। वहीं विदेश संबंधी कार्यों के साथ में वृद्धि के अवस्थित क्रम बने हुए हैं। रिसर्च संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी है। जो महानुभाव लंबे समय से कार्यों के साथ में अपनी गतिशीलता को नहीं देख पा रहे थे, नकारात्मकता भरे प्रयोजन सामने आ रहे थे, उन सब से हटकर गृहस्थ पक्ष के साथ में भी अपनी यात्रा को बहुत अच्छे से आप बढ़ाने का प्रयत्न करें। और ये भी याद रखें कि जो आप किसी भी डॉक्यूमेंटेशन के अप्रोच की वजह से लंबे समय से पशुपेश में रहे हैं, वहाँ से भी आपको सुधार अपने साथ में रखकर चलने की पूरी पूरी ज़रूरत रहने वाली होगी। ये स्पष्टता अपने साथ रखें कि क्षमताओं के साथ में वृद्धि के प्रतिबिंब निरंतर तौर पर बने हुए हैं और उसी स्पष्टता के साथ में आप स्वयं को गतिमान करने का प्रयत्न करते चले जाएं। एक क्लैरिटी यहाँ पर इस बात के साथ में भी रहने वाली होगी कि कहीं ना कहीं वैचारिक स्तर के ऊपर आप अपने लिए उद्वेग की अवस्थाओं को हटाकर चलने का प्रयास कीजिएगा। मकर राशि, सर्वांगीण लाभ में वृद्धि है। कम्युनिकेशन में रिएक्शन लेस होकर चलें तो वहीं व्यापारिक स्तर के ऊपर नव आयाम जो आप अपने लिए देखना चाहते हैं उसकी गुंजाइश निरंतर तौर पर बनी रहने वाली होगी। शनिदेव प्रधान राशि के महानुभाव रुकावट एवं थकावट से अपनी यात्रा को मुक्त करके चलते हैं तो ज़्यादा अच्छी अवस्थाएं आप स्वयं के लिए प्रतिध्वनित करते चले जाएंगे।
जो भी कार्य आप हाथ में ले रहे हैं उसके अंतिम सिरे के निभाव तक स्वयं को वहीं बनाकर रखने का उद्देश्यपूर्ण क्रम आप बनाते चले जाइएगा और वहीं से अपनी यात्रा को नियोजित आधार भी देते चले जाना आपके लिए बेहद ज़रूरी क्रम है। इस अवस्था एवं व्यवस्था को भी भीतर तक अपनाकर चलने की पूरी पूरी ज़रूरत आपके लिए रहने वाली होगी। कुल जमाजोड़ आज के दिवस विशेष में भागदौड़ के साथ में आर्थिक लाभ और आध्यात्मिक बल दोनों ही भरपूर सिरे के साथ में बने रहने वाले होंगे और वो ही इस यात्रा का क्रमबद्ध संचालित सिरा है। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि दशम भावस्थ स्थितियां हैं। चंद्रमा की मानसिक सुख में वृद्धि है, आत्मविश्वास के सिरों के साथ में गतिशीलता यहाँ पर बनी हुई है, तो वहीं पराक्रम में एवं पुरुषार्थ की स्थितियों में वृद्धि रहने वाली होगी। सोच में किसी भी तरीके की रुग्णता यहाँ पर स्थापित नहीं है। कुंभ राशि के महानुभावों को अपने सिरों के साथ में फिलोसॉफिकल ड्रिवन अप्रोच में और गहराई से चलने का प्रयत्न करना चाहिए। तो वहीं गृहस्थ पक्ष हो या फिर संतान पक्ष, उनके साथ में इस यात्रा को और गहरे से एक तरह से जोड़ना और समझाइश के सिरों को अलग अवस्थाओं में प्रतिध्वनित करते चले जाना, ये आपके लिए बेहद ज़रूरी अवस्था रहने वाली होगी। इस समय अंतराल के साथ में चलते हुए आप अपने भीतर के पक्ष की प्रबलतम वेगवान स्थितियों को देखने वाले होंगे। इसमें कोई भी नकारात्मकता के स्तर मौजूद नहीं है। आज के दिवस में कमीशन संबंधी कामकाज में बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट्स बने हुए हैं। मीन राशि, भाग्य का सहयोग है। आध्यात्मिक तौर पर वृद्धि के क्रमबद्ध सिरे आपके साथ में संचालित हैं। यहाँ पुरुषार्थ की प्रखरता आपके साथ निरंतर गतिमान। जो कार्य लंबे समय से अटके हुए थे उसमें नव योजनाओं को बनाते हुए आगे की ओर बढ़ना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। जो भी महानुभाव यहाँ स्वयं के भीतर की संशयवादिता को लगातार कहीं ना कहीं बढ़ता हुआ प्रतिध्वनित कर रहे थे, उनके लिए भी अब धीरे धीरे सुधार के संकेत रहने वाले होंगे। आज एकांत में कुछ समय ज़रूर बिताइएगा, वहाँ से ये यात्रा और अधिक फलों को बेहतरी के साथ में रखने वाली रहेगी और कहीं ना कहीं यहाँ पर ये सिरा सोच में रुग्णता की स्थितियों को बिल्कुल भी नहीं लेकर आ रहा है। आप अपने भीतर की पशुपेश से मुक्त होकर इस यात्रा को आगे की ओर लेकर चलने वाले रहेंगे। ये स्पष्टता भरे संकेत भी आप गतिमान करने का प्रयत्न ज़रूर करते चले जाएं तो अधिक बेहतरी साथ साथ चलायमान है। इसी एक मूल आभा को अपने साथ में आप रख कर ज़रूर चलें। तो ये था सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।